Hello students, मैं हूं उज्जवल चित्रांश और मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं जिसका नाम है chitransh commerce classes. तो चलिए शुरू करते हैं। सो, स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको ऑलरेडी पता चल चुका होगा कि सीबीएसई ने अपने सिलेबस से तीस परसेंट ये जो कोरोना का हमारा पेंडेमिक चल रहा है इसकी वजह से अपना ये सिलेबस रिड्यूस कर दिया है। ये वीडियो जो मेरी है ये मेरी क्लास ट्वेल्थ के लिए है, जिसमें मैंने accountancy, इकोनॉमिक्स और बिजनेस के लिए मैं आपको पूरा एक जो सिलेबस रिड्यूस हुआ है पूरा उसके क्लासिफिकेशन के साथ और मार्किंग के साथ मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। और आपको डिस्क्रिप्शन में मेरी क्लास इलेवेंथ के लिए जो सिलेबस चेंज हुआ है उसकी भी लिंक मिल जाएगी। तो अगर आप क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट है कॉमर्स के तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक में चले जाइएगा। ये हमारा ट्वेल्थ के लिए है। सो, ट्वेल्थ के लिए मैं जैसा आता हूं, जैसा कि यहाँ पर accountancy सब्जेक्ट है तो इसमें मैंने आपको पहले भी एक बार मार्किंग पैटर्न सारे बताए थे। तो हमारे accountancy सब्जेक्ट में टोटल जो दो पार्ट की बुक है, part A and part B, ठीक है। अब यहाँ पर पार्ट ए और पार्ट बी में जो है, तो पार्ट बी जो है यहाँ पर मैं आपको पहले बता देता हूँ, यहाँ पर क्लैरिफिकेशन हो जाए पहले एक चीज का कि पार्ट बी जो है एफ एस ए सब्जेक्ट मींस जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस की हमारी बुक है, इससे जो ट्वेंटी मार्क्स के हमारे सीबीएसई बोर्ड में क्वेश्चन आते हैं इसमें कोई चेंजिंग नहीं हुई है, ठीक है। इसमें क्या हुआ है, नो चेंजिंग है, नो चेंज, यानी कि इसमें जितने चैप्टर्स थे, जितने क्वेश्चंस थे, जितने टॉपिक्स थे, वो सब के सब एज it is रहेंगे, कोई चेंजिंग नहीं होगी आपके एफ एस ए के सिलेबस में। अब आइए आप देखिए पार्ट ए में। पार्ट ए में जैसा कि आपने एन पी ओ और पार्टनरशिप देखा होगा और कंपनी की एक अलग बुक देखा होगा, तो यहां पर फिर हम आपको बता देते हैं एन पी ओ का जो चैप्टर है not for profit organisation का, जिससे हमारे बोर्ड्स में टेन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, इसमें भी हमारा क्या है, नो चेंजिंग है। मतलब कि एन पी ओ वाले चैप्टर से और ये जो एफ एस ए वाला हमारा बुक है इस टॉपिक से हमारे सिलेबस में कोई भी डिडक्शन नहीं हुआ है, वो सेम एज it is आज भी पूरे आपको टॉपिक पढ़ने हैं। अब चेंजिंग कहां पे हुई है तो मैं आपको बता देना चाहता हूं। जैसा कि देखिए पार्टनरशिप है, पार्टनरशिप से आगे टोटल थर्टी मार्क्स के बोर्ड में क्वेश्चन आते हैं। मैं यहाँ पे सब चीज लिख कर रखा हूं, आपको एक्सप्लेनेशन बहुत शॉर्ट में दूंगा और बहुत क्लैरिफिकेशन के साथ दूंगा, आपका पाथ एकदम क्लियर हो जाएगा। तो पार्टनरशिप में थर्टी मार्क्स के हैं, पार्टनरशिप में बहुत सारे चैप्टर्स थे, फंडामेंटल था, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था जो चेंजिंग का टॉपिक था, फिर एडमिशन है, रिटायरमेंट है एंड डेथ का जो टॉपिक है। तो इसमें देखिए चेंजिंग किस चैप्टर में हुए, सिर्फ एडमिशन ऑफ पार्टनर्स में, रिटायरमेंट एंड डेथ में। टॉपिक क्या डिडक्शन हुआ है, चैप्टर्स तो एज it is हैं, बस जो टॉपिक डिडक्शन हुए हैं, तो जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हुआ करता था, यानी कि जो सबसे कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक था जिसमें सबसे ज्यादा कैलकुलेशन करना पड़ता था, वो था एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल का, और वही आपका डिडक्शन हो गया। अभी तक इसी टॉपिक से हमारे बोर्ड में जो एट मार्क्स के क्वेश्चन है वो ज्यादातर बनाए जाते थे।
और इसी टॉपिक का आपका डिडक्शन हो गया है। यही सब सारी चीजें मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं। ऐसे तो आप लोगों को सब चीज पता होगा कि टॉपिक आपके क्या क्या डिडक्शन हो, आप लोगों को ऑलरेडी पता चल चुका होगा, लेकिन मैं आपको पूरा मार्किंग के साथ बताऊंगा कि कितने मार्क्स के आते थे और अब किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। सो एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल से टोटल एट मार्क्स के हमारे क्वेश्चंस आते थे, जो कि अब यहां पर डिडक्शन हो गए। तो अब किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, ये क्वेश्चन होगा। तो अब क्या होंगे, जितने भी एडजस्टमेंट इसके बाद बचे और भी सारे adjustment, for example hidden goodwill. अब ये जो हिडन गुडविल वाला हमारा टॉपिक आ गया ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा हमारे बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो हमारा हिडन गुडविल का टॉपिक अब आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, मैं आपको रेगुलर उसकी प्रैक्टिस कराऊंगा। सो डिडक्शन किस चीज के हुए, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल अकाउंट जो हम लोग बनाते थे एडमिशन के चैप्टर में, अब ये टॉपिक नहीं आएगा। दूसरी चीज जो बैलेंस शीट बनाई जाती थी इसमें, वो भी नहीं आएगी। मतलब आपको बैलेंस शीट भी नहीं बनाना है। मतलब जो आपका कॉमर्स में कहा जाता है ना कि बैलेंस शीट मैच हो गया अगर आपका, तो दुनिया में उससे बड़ी खुशी आपके लिए कुछ नहीं है। तो वही चीज आपका यहां पर डिडक्शन हो गया, मतलब आपको बैलेंस शीट नहीं बनाना है। तो यहां पे बनाना क्या है, revaluation account, partners capital account. तो कितना इजी हो जाएगा आपके लिए सिलेबस या फिर जर्नल एंट्री पास करने के लिए। और जर्नल एंट्री को मैं ट्रिक से सॉल्व कराता हूं, आपको लर्न करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। मैं आपको ऐसी टेक्निक सिखा चुका हूं अपने लास्ट वीडियोस में भी और आगे मैं सिखाता रहूंगा, जिससे आपको जर्नल एंट्री का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। फिर हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है रिटायरमेंट का। रिटायरमेंट में आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक था वही डिडक्ट हो गया। क्या चीज है, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल अकाउंट का एक इसमें भी टॉपिक था, वो भी डिडक्ट हो गया। और इसके साथ एक और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट था, loan account of retiring partners. Loan account of retiring partners में क्या करते थे, जो पार्टनर रिटायर होके जाता था उसका हम लोग एक फर्म में लोन अकाउंट बनाते थे, जिससे कि यहां पर पूरा एडजस्टमेंट होता था और यही क्वेश्चन हमारा एट मार्क्स में आते थे। ये भी यहां से डिडक्ट हो गया आपके लिए। अब कितना इजी हो रहा है सिलेबस कि ये एडजस्टमेंट का पूरा टॉपिक रिटायरमेंट और एडमिशन से खत्म हो गया, और इसके साथ ही साथ जो लोन का टॉपिक था इंपॉर्टेंट वो भी खत्म हो गया। तो फिर अब इसमें हमारा जो टॉपिक है बहुत माइक्रो हो जाएगा, बहुत ईजी हो जाएगा, आपको पढ़ने के लिए बहुत ईजी हो जाएगा सिलेबस अब आपका, ये जो थर्टी परसेंट का डिडक्शन हो रहा है इसके कंपेरिजन में। फिर हमारा जो एक और चैप्टर आता है पार्टनरशिप में, which is death of a partner. इसमें भी जो सबसे इंपॉर्टेंट होता था, जो सबसे कॉम्प्लिकेटेड इंटरेस्ट का कैलकुलेशन किया जाता था, जिसमें डिजीज्ड पार्टनर और एग्जीक्यूटर्स अकाउंट का फिर हम लोग कैलकुलेशन करते थे, पूरा इंटरेस्ट सारी चीजें होती थी, बहुत बार बच्चे उस चीज में गलती करते थे, वही टॉपिक यहां पर डिडक्ट कर दिया गया। देखिए मैंने लिखा है डिजीज्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ये नहीं आएगा। ये सारे टॉपिक क्या हैं, ये नहीं आने वाले हैं अब आपके, ये सारे टॉपिक अब नहीं आएंगे, ये सारे जितने हैं। तो डिजीज पार्टनर अकाउंट आपको बनाना ही नहीं। डिजीज पार्टनर मतलब क्या है कि जो पार्टनर मरता है फर्म में उसका एक सेपरेट कैपिटल अकाउंट बनाया जाता है, उसको सारी चीजें क्या क्या देना है फर्म से वो सब चीज का कैलकुलेशन अलग अलग किया जाता है।
तो यही टॉपिक आपका सिलेबस से डिडक्ट हो गया। दूसरी चीज एग्जीक्यूटर अकाउंट। एग्जीक्यूटर अकाउंट क्या बनता था पहले कि जो पार्टनर हमारे मर जाते थे उनके फैमिली मेंबर के लिए एक अलग से अकाउंट बनता था जिसका वो पूरा हिसाब किताब किया जाता था, वो भी अकाउंट नहीं बनना है। मतलब जो इंपॉर्टेंट आपका था, जो सबसे ज्यादा अब तक कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक थे जिसको करने में आपको सबसे ज्यादा दिक्कत होती थी, वही सिलेबस से यहां से आपका डिडक्ट हो चुका है। ठीक है, नॉलेज पर्पस के लिए मैं वीडियोस बनाता रहूंगा आपके लिए, आप देखते रहिएगा क्योंकि नॉलेज बहुत जरूरी है। हमें नॉलेज होगा तभी हमारे आगे काम आएगा, क्योंकि आप लोग सी ए करेंगे, बी कॉम करेंगे तो वहां आपको बहुत जरूरत पड़ेगा। तो लेकिन अभी क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस से ये पोर्शन हमारा पार्टनरशिप से पूरा कट हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था जो ये हट गया। दूसरी चीज जो कंपनी अकाउंट था, तो कंपनी अकाउंट में आपके आता है शेयर का चैप्टर, डिबेंचर का चैप्टर और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर का चैप्टर। तो शेयर एंड डिबेंचर में आपका कोई डिडक्शन नहीं हुआ, वो एज it is पूरे के पूरे टॉपिक रहेंगे। रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर का जो चैप्टर था उसमें मेथड होते थे डिबेंचर के कैलकुलेशन के लिए, तो बहुत सारे मेथड होते थे। उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट था जो बोर्ड में अक्सर पूछे जाते थे, आप लास्ट ईयर पेपर देखिएगा, तो लमसम मेथड से सबसे ज्यादा पूछा जाता था। अब आपको नहीं समझ में आ रहा होगा ये लमसम मेथड क्या है, तो अब अब सिलेबस में है भी नहीं आपके। तो लमसम मेथड का न्यूमेरिकल और ड्रॉ ऑफ लॉट्स का एक मेथड होता था रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर के चैप्टर में, इन्हीं दोनों में से किसी एक से अक्सर पूछा जाता था। यही हमारा एक तरह से कैंसिल कर दिया गया। तो हम इन शॉर्ट ये कह सकते हैं कि पूरे अकाउंटिंग में एक तरह से रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर का जो चैप्टर है वो चैप्टर ही खत्म हो गया है, क्योंकि जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक था वो खत्म ही हो गया। बाकी जो रिमेनिंग है ना टॉपिक वो आपके डिबेंचर वाले चैप्टर में एज it is आराम से आ जाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो अब देखिए आपका ये सिलेबस डिडक्ट होके कितना हो गया, ये भी आपका पॉइंट अब नहीं आने वाला है बोर्ड में, ये भी आपका माइनस कर दिया गया। तो पार्टनरशिप से ये पूरे माइनस हो गए और कंपनी से रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर खत्म हो गए, ये पूरा डिडक्शन हो गया। और ये सबसे हमारे टफेस्ट टॉपिक थे जो अब खत्म हो चुके हैं। एन पी ओ में आपका कोई डिडक्शन नहीं है, वो एज it is रहेंगे। एफ एस ए की पूरी की पूरी बुक एज it is रहेगी, शेयर का चैप्टर एज it is रहेगा, डिबेंचर का जो चैप्टर है एज it is रहेगा, जो फंडामेंटल है प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो वो एज it is रहेगा, उसमें कोई चेंजिंग नहीं है, आपको वो सब पढ़ना है। ये सारे टॉपिक आपके डिडक्ट हो गए हैं। अब आते हैं, ये तो हमारा अस्सी मार्क्स का पेपर था ना, ये जो अकाउंटेंसी का जो हमारा थ्री आवर्स का पेपर होता है ये तो अस्सी मार्क्स का पेपर होता है। बचे हुए बीस मार्क्स के जो प्रैक्टिकल हैं इसमें भी आपका डिडक्शन हो गया है। और ये कैसे हुआ अब आप समझिएगा। अभी तक बच्चे क्या करते थे, क्लास इलेवेंथ में तो बनाया ही होगा आपने, लेकिन क्लास ट्वेल्थ में बनवाया जाता था आपको अकाउंटेंसी में तीन प्रोजेक्ट बनवाए जाते थे। मतलब एक फाइल होती थी, आपको टॉपिक दिया था तो आप अलग अलग टॉपिक का अलग अलग आप लोग पूरा प्रैक्टिकल बनाते थे।
जिसमें एक जो प्रैक्टिकल होता था which is known as comprehensive project और स्पेसिफिक प्रोजेक्ट बनते थे। कॉम्प्रिहेंसिव प्रोजेक्ट एक बनाया जाता था और स्पेसिफिक प्रोजेक्ट दो बनाए जाते थे। अब देखिए आपके लिए यहां भी कितना इजी हो गया, कॉम्प्रिहेंसिव प्रोजेक्ट हटा दिया गया है, अब नहीं बनाना है। दूसरी चीज, स्पेसिफिक प्रोजेक्ट में आपको दो प्रोजेक्ट बनाने पड़ते थे, इसमें से भी आपका एक कैंसिल कर दिया गया। तो बचे कितने सिर्फ, अब आपको सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट बनाना है, स्पेसिफिक प्रोजेक्ट बस। और ये बहुत ईजी है बनाना, क्योंकि प्रैक्टिकल से मैंने आपको बताया था कि प्रैक्टिकल वाला जो हमारा पोर्शन है, इससे हमारे टोटल जो ट्वेंटी मार्क्स के पेपर आते हैं, ये ट्वेंटी मार्क्स हमारे थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड थे। The first is हमारा जो ट्वेल्व मार्क्स का न्यूमेरिकल टेस्ट होता है वो तो होगा ही, दूसरा जो हमारा होता है फोर मार्क्स का वाइवा वो भी होगा, और फोर मार्क्स का जो हमारा होता है फाइल का, तो फाइल पे हमें इतनी मेहनत करनी पड़ती थी तब जाके ये सब ये पूरा बनाते थे और ये तीनों, तब हमें फोर मार्क्स मिलते थे। लेकिन अब आपको एक ही बनाना है आराम से और आप फोर मार्क्स यहाँ पर गेन कर जाएंगे। तो यहाँ पर आपके ट्वेंटी मार्क्स प्रैक्टिकल से आ जाएंगे। तो सिलेबस अब आपका बहुत ईजी हो गया है स्टूडेंट, और आप अब अच्छे से एकदम पढ़ाई में लग जाइए। और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको रेगुलर वीडियोस मिलते ही रहेंगे। आपको टॉपिक में जिस भी प्रॉब्लम होगा आप कमेंट करिए या फिर हमें व्हाट्सएप पर भी आप कॉन्टेक्ट कर सक कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद से अगर आपको सेपरेटली मेरी ट्रिक्स के थ्रू जो मैं आपको सारी चीजें समझाता हूं, मेरी ऑनलाइन क्लासेस भी स्टार्ट हो चुकी है, अगर आपको लेनी होगी तो आप उसके लिए हमें कॉन्टेक्ट भी कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको ओवरऑल accountancy का पूरा बता दिया। अब मैं आपको इसके बाद से इकोनॉमिक्स और बिजनेस दोनों मैं कंबाइन करके अभी मैं नोट कर देता हूं, उसके बाद मैं पूरा एक्सप्लेनेशन करूंगा कि उसमें आपको क्या क्या टॉपिक अब नहीं पढ़ने हैं और किस तरह से आपको स्टडी अब मटेरियल प्रिपेयर करना है। केस स्टडी सबसे इंपॉर्टेंट है फॉर बिजनेस स्टडीज सब्जेक्ट। तो अब हम इसे इरेज करते हैं और हम फिर दोनों टॉपिक पर आते हैं।
सो स्टूडेंट्स, अब इसके बाद से हमारा जो है जो टॉपिक है इकोनॉमिक्स के लिए है। तो जो हमारा फर्स्ट है इंट्रोडक्टरी ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स है, और इसके बाद से जो हमारा पार्ट बी है नीचे दिख रहा है यह है इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। ये हमारी दो बुक्स हैं, जैसा कि सभी को पता होगा क्लास ट्वेल्थ में ये दो बुक्स हैं। अब इसमें जो हमारा जो फर्स्ट पार्ट में जो चेंजिंग आया है इंट्रोडक्टरी ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स में, इसमें जैसे कि यूनिट बना हुआ है, फर्स्ट है ये हमारा यूनिट सेकंड में मनी एंड बैंकिंग का। इसमें जो टॉपिक हमारे डिलीट हुए हैं, control of credit through bank rate, C R R, C R R means होता है हमारा cash reserve ratio, S L R statutory liquidity ratio, repo rate and reserve repo rate, market operation, फिर मार्जिन रिक्वायरमेंट। ये जो टॉपिक्स थे ये हमारे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स हो जाते थे हमारे बोर्ड के लिए, क्योंकि इसमें परसेंटेज रेट्स इनके सब याद रखने पड़ते थे। सो इसको यहाँ पर लर्न करने में प्रॉब्लम होती थी। तो इसीलिए बोर्ड ने क्या किया, यहाँ पर इस टॉपिक को हमारे डिलीट कर दिया है। तो मनी एंड बैंकिंग में हमारा जो ये टॉपिक है ये डिलीट हो चुका है, तो अब आपको इसके लिए परेशान होने के लिए बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
इसके बाद से जो हमारा यूनिट फाइव से है बैलेंस ऑफ पेमेंट्स, इसमें जो हमारा है balance of payments deficit meaning और इसके साथ ही साथ जो इसका determination of exchange rate in a free market, मतलब फ्री मार्केट में जो हमारे एक्सचेंज रेट होते थे उनमें क्या क्या चेंजिंग होती थी, वो सब सारी चीज़ें यहाँ हमारे टॉपिक से डिलीट कर दी गई हैं। तो जैसा कि बैलेंस ऑफ पेमेंट जो कि डेफिसिट मीनिंग में है और डिटर्मिनेशन ऑफ एक्सचेंज रेट, ये दोनों ही टॉपिक हमारे मैक्रो इकोनॉमिक्स से डिलीट कर दिए गए हैं। लेकिन बाकी जितने भी हमारे चैप्टर्स हैं वो एज it is अभी भी रहेंगे, उनके सारे टॉपिक्स रहेंगे, उनमें कोई चेंजिंग नहीं आया है। जो हमारा पार्ट बी से क्वेश्चन है इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, तो इस बुक से हमारे सिर्फ यूनिट सेवन जो हमारा है current change challenges facing Indian economy, तो इस टॉपिक में जो हमारा है यहाँ से हमारा सिर्फ growth of education sector in India, alternative farming, organic farming और इंफ्रास्ट्रक्चर एनर्जी जो टॉपिक हमारा है, सिर्फ ये इतने टॉपिक डिलीट किए गए हैं। मतलब अगर इन the sense हम कहें तो आप ऐसे समझ सकते हैं इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में एक तरह से आपका कोई भी चेंजिंग नहीं किए गए हैं। यहाँ पर लगभग सारे चैप्टर्स आपके सारे टॉपिक एग्जामिनेशन में आने वाले हैं। बस एक छोटा सा ये टॉपिक जो है growth of education sector in India, तो यही टॉपिक यहाँ से डिलीट कर दिया गया है। अब इसके बारे में कहने की तो ज़रूरत नहीं है, तो बस अब आपको यहाँ पे ग्रोथ ऑफ एजुकेशन सेक्टर नहीं पढ़ना है। और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है एनर्जी से, ये भी यहाँ से टॉपिक हट गया है। तो ये जो दोनों टॉपिक हमारे मैक्रो इकोनॉमिक्स के थे और इंडियन इकोनॉमिक्स से थे, ये हमारे सारे टॉपिक कट कर दिए गए हैं इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी सारे टॉपिक, सारे चैप्टर्स एज it is हैं। तो इन शॉर्ट आप कह सकते हैं कि हमारे इकोनॉमिक्स पोर्शन में बहुत ज़्यादा डिडक्शन नहीं हुआ है, बस छोटे से माइनर से टॉपिक हैं, बस वो डिडक्ट कर दिए गए हैं, बाकी सेम एज it is अपने वैसे ही हैं। अब इसके बाद से हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं अपना बिजनेस स्टडीज़ के लिए। सो स्टूडेंट्स, अब ये हमारा जो टॉपिक है ये बिजनेस स्टडीज़ के लिए है। इसमें जैसा कि आपको दिख रहा है पार्ट ए में है principles and functions of management and जो पार्ट बी हमारा है वह है बिजनेस फाइनेंस एंड मार्केटिंग से रिलेटेड। सो, जो हमारा पार्ट ए है उसमें unit three, four, five, six, seven, eight इन सभी यूनिट से हमारे कुछ कुछ टॉपिक्स जो हैं वो डिडक्ट किए गए हैं। फॉर एग्जांपल जो बिजनेस एनवायरनमेंट का हमारा टॉपिक है यूनिट थ्री का, इसमें डिमोनेटाइजेशन का जो कॉन्सेप्ट था और impact of government policies changes on business with social special reference to liberalisation, privatisation and globalisation in India. In short हम कह सकते हैं कि जो टॉपिक से सब थोड़ा सा टफ हो जाते थे हमारे केस स्टडी को सॉल्व करने के लिए, क्योंकि हमारे बिजनेस स्टडीज़ में सिर्फ और सिर्फ केस स्टडीज़ ही सबसे ज़्यादा आते हैं। सो इन्हीं टॉपिक से सबसे ज़्यादा बनते थे और ये थोड़े कॉम्प्लिकेटेड भी होते थे, इसीलिए इस टॉपिक को डिलीट कर दिया गया है। फिर इसी तरह से फोर्थ नंबर पे है प्लानिंग से रिलेटेड। तो प्लानिंग में single use and standing plans, objective strategies और जो पॉलिसी हैं, इसके जो प्रोसीजर्स हैं, मेथड रूल्स हैं, बजट एंड प्रोग्राम्स हैं, ये सब सारे जो हमारे टॉपिक्स हैं ये डिडक्ट हो गए हैं। ये भी हमारे टॉपिक जो होते थे बिजनेस में बहुत इंपॉर्टेंट होते थे। इन the sense हम कहें कि जो हमारे क्वेश्चंस थोड़ा सा ज़्यादा इसमें ट्रिकी होते थे कॉन्सेप्ट को सॉल्व करने के लिए, तो इसलिए इस टॉपिक को थोड़ा सा डिडक्ट किया गया है।
नेक्स्ट जो हमारा है यूनिट फाइव से ऑर्गेनाइजिंग, तो ऑर्गेनाइजिंग में हमारा जो टॉपिक डिलीट हुआ है वो है फॉर्मेट जो sorry formal and informal organisation concept. तो यहाँ पर यही जो ऑर्गेनाइजेशन के हमारे दो टाइप्स ही होते हैं, formal and informal organisation. So इसी से रिलेटेड सबसे ज़्यादा हमारे कॉम्प्लिकेटेड केस स्टडीज़ बनते थे, इसलिए इस टॉपिक को भी डिलीट कर दिया गया है। नेक्स्ट है स्टाफिंग, इसमें भी एज it is है आपका staffing as a part of human resource management concept. तो इसमें जो human resources means H R M का एक पूरा टॉपिक होता था, इस टॉपिक को भी यहाँ से डिडक्ट कर दिया गया है। अब इसके बाद से जो हमारा यूनिट सेवन है which is directing, इसमें barriers to effective communication and how to overcome the barriers. तो इसमें मतलब कम्युनिकेशन में जो प्रॉब्लम्स होती थी उसके जो बैरियर्स थे, ये भी हमारे केस स्टडी में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करते थे, इसलिए इस टॉपिक को भी यहाँ से कम कर दिया गया है। बाकी सारे टॉपिक एज it is रहेंगे, मैं आपको सारे टॉपिक्स यहाँ पर बताते रहूँगा अपने चैनल पर। इसके बाद जो हमारा यूनिट एट है कंट्रोलिंग, इसमें हमारा relationship between planning and controlling, जो हमने ऊपर अभी देखा है ना, प्लानिंग हमारा जो फोर्थ यूनिट है और जो हमारा लास्ट आया एट्थ यूनिट जो कंट्रोलिंग में कुछ है, तो इन दोनों के बीच में कुछ रिलेशंस होते थे, इनको भी यहाँ से क्या किया गया है, डिडक्ट कर दिया गया है इसके टॉपिक को। अब सेपरेट सेपरेट सारे टॉपिक्स जो हैं वो यहाँ पे कवर किए जाएंगे। इसके बाद से जो हमारा पार्ट बी सेक्शन है बिजनेस फाइनेंस एंड मार्केटिंग, इसमें सिर्फ दो यूनिट से कुछ टॉपिक्स डिडक्ट किए गए हैं। The first is unit eleven marketing, which is यहाँ पे जो हमारा टॉपिक डिडक्ट हुआ है फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन। इसमें जो हमारा इनके टॉपिक हैं वो है components and channels of distribution. Channel of distribution थोड़ा सा हमारा केस स्टडी में सबसे ज़्यादा टॉपिक थे, क्योंकि यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन के सारे टॉपिक्स को बताए जाते थे कि किस तरह से चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन काम करता है और किस तरह से यहाँ पर सारी जो प्रोसेस है डिस्ट्रीब्यूशन के किए जाते हैं। तो अब ये टॉपिक भी नहीं आएगा आपका। फिर जो यूनिट ट्वेल्व पे बात किया गया है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में, तो यहाँ पे कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट होता था पूरा, जिसको सी पी ए कहा जाता है। तो इस टॉपिक में भी आपका कंज्यूमर प्रोटेक्शन इंपॉर्टेंस को कम कर दिया गया है और consumer awareness means role of consumer organisation and non government organisation means N G Os. जैसे कि हमने आपको accountancy में आपका एक चैप्टर है एन पी ओ, उसी से रिलेटेड यहाँ पे पूरा थ्योरी टॉपिक था जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में जैसे कि कंज्यूमर्स के राइट्स बताए जाते हैं कि कंज्यूमर्स के क्या क्या राइट्स होते हैं, अगर कभी प्रोडक्ट ख़राब निकल जाए तो क्या करना चाहिए, कभी क्लेम करना हो तो किस तरह से क्लेम करना हो, कहाँ क्लेम करना हो, ये सब सारी चीज़ें इसमें आती हैं। तो इसके भी हमारे यहाँ पर जो दो टॉपिक हैं ये कम कर दिए गए हैं, इसके इम्पोर्टेंस के और कुछ अवेयरनेस के रोल्स जो होते हैं, रोल ऑफ कंज्यूमर्स के, ये यहाँ पर टॉपिक को डिडक्ट कर दिया गया है। इसी के साथ हमारा ये बिजनेस स्टडीज़ में भी जो टॉपिक डिलीट हुए हैं इसका यहाँ पे सारे टॉपिक हो गया है। हमारा accountancy, इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज़ तीनों के लिए आपको सारे टॉपिक यहाँ पर बता दिए गए हैं।
सो students, इसी के साथ हमारा ये जो सिलेबस चेंजिंग था सीबीएसई का जो रिवाइज्ड हमारा था, ये सारा टॉपिक कंप्लीट होता है हमारे क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए, दोनों के लिए है। अगर आप क्लास इलेवेंथ का वीडियो देख रहे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में ट्वेल्थ के लिए मिल जाएगा, अगर आप ट्वेल्थ देख रहे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में इलेवेंथ के लिए मिल जाएगा, जिसमें मैंने आपको accountancy, इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज सभी के लिए मैंने आपको ओवरऑल पूरा एक वीडियो में मैंने आपको सब चीजें बता दिया है। अब अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम होता है तो जैसा कि मैंने बताया कि हमारी ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं, आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस भी ले सकते हैं, या फिर आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि मैं जैसे ही रेगुलर अपडेट करूं कोई भी न्यूमेरिकल्स के क्वेश्चंस की तो आप तक वो नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, और कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कांटेक्ट करिए। लॉकडाउन में आपकी पढ़ाई बिल्कुल भी लॉस नहीं होनी चाहिए। Okay students, all the best, thank you.